नमस्कार दोस्तों, प्रधानमंत्री आयुष्मान योजना में जो है भारत सरकार की तरफ से एक नया कार्ड यहाँ पे लॉन्च किया गया है और इस कार्ड का नाम रखा गया है आयुष्मान वय वंदन योजना कार्ड। और इस योजना के अंतर्गत जो है जितने भी वृद्ध व्यक्ति हैं उन सभी का जो Ayushman card है वहाँ पे बनने वाला है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को वीडियो बनाकर जानकारी दिया था कि भारत सरकार की तरफ से घोषणा किया गया है कि जितने भी वृद्ध व्यक्ति हैं जिनका उम्र जो है सत्तर साल से ऊपर है उन सभी कहाँ पे Ayushman card बनने वाला है। चाहे आप जो है Ayushman card के एलिजिबिलिटी में आते हैं या फिर नहीं आते हैं, उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। आप लोग का जो Ayushman card है वहाँ पे बनने वाला है। आप नौकरी भी करते थे, अगर आप लोग वहाँ पे जो है Ayushman card नहीं बना हुआ है या फिर कुछ इस तरीके का आप लोग वहाँ पे जो है कार्ड नहीं बना हुआ है तो आप लोग को जो है Ayushman card मिलने वाला है। आप लोग जो अपना Ayushman card है उसको वहाँ पे बना सकते हैं। तो अभी फिलहाल जो है कल प्रधानमंत्री जी के द्वारा आप लोग का ये जो योजना है उसको वहाँ पे लॉन्च कर दिया गया है और इसका जो ऑनलाइन आवेदन है वो भी आप लोग वहाँ पे शुरू हो चुका है। सबसे पहले अगर आप जो इस योजना के बारे में नहीं जानते हैं तो वो आप यहाँ पे थोड़ा सा समझिए, उसके बाद मैं आप लोग को बताऊंगा कि किस तरीके से आप लोग को अपना जो कार्ड है वो यहाँ पे बनवाना है। तो ये जो योजना लॉन्च किया गया दोस्तों, ये पूरे भारत में आप लोग यहाँ पे चलने वाला है और पूरे भारत में जिनका भी उम्र जो है सत्तर साल से ऊपर है उन सभी का जो कार्ड है वहाँ पे बनने वाला है। और इसके लिए कुछ भी आप लोग का एलिजिबिलिटी यहाँ पे नहीं रखा गया है। अगर आपका उम्र जो है सत्तर से ऊपर है तो आप जो है इस कार्ड को बनवा सकते हैं, कुछ भी आप लोग का परेशानी यहाँ पे नहीं होने वाला है। साथ में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका कि पहले से Ayushman card यहाँ पे बना हुआ है और Ayushman card में जो है उनका नाम यहाँ पे जुड़ा हुआ है, तो उनके लिए सरकार ने यहाँ पे घोषणा किया हुआ है कि अगर आपके परिवार का जो है पहले से Ayushman card बना हुआ है और उसमें वो जो वृद्ध व्यक्ति हैं उनका भी नाम यहाँ पे जुड़ा हुआ है, तो जो वृद्ध व्यक्ति हैं उनके नाम से पांच लाख रुपए का जो टॉपअप है वो आप लोग यहाँ पे मिलने वाला है। यानी कि एक्स्ट्रा जो पांच लाख रुपया है वो आप लोग यहाँ पे दिया जाएगा। जो पूरे परिवार का पांच लाख रुपया है उसके अलावा पांच लाख आप लोग यहाँ पे दिया जाएगा, तो टोटल जो है दस लाख रुपया आप लोग यहाँ पे मिलने वाला है। और अगर मान लीजिए कि वृद्ध व्यक्ति जो है उनका इलाज में अगर आप लोग का पैसा खर्च होता है तो जो पांच लाख रुपया है उसी से आप लोग यहाँ पे पैसा कटने वाला है। जो टॉपअप आप लोग का दिया गया है उससे पैसा कटेगा। और अगर मान लीजिए परिवार के किसी सदस्य का यहाँ पे जो इलाज होता है Ayushman card से, तो जो आप लोग का पहले से पांच लाख रुपया दिया जाता था उससे आप लोग यहाँ पे पैसा कटने वाला है। तो अगर आपके परिवार में कोई भी सत्तर साल से ऊपर के व्यक्ति हैं तो आप लोग जो है अभी Ayushman card बनवा सकते हैं और इसके लिए जो है खुद से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, या फिर जो है आप लोग आसपास के जो सीएससी सेंटर है वहां से अपना जो कार्ड है उसको वहां पे बनवा सकते हैं। तो मैं आप लोग को जो है पूरा जानकारी देने वाला हूं कि ये आप लोग को योजना किस तरीके से लॉन्च किया गया है, क्या आप लोग वहां पे सूचना दिया गया है, साथ में कहां से आप लोग को अपना Ayushman card बनाना है वो भी मैं आप लोग वहां पे बताने वाला हूं। तो वीडियो को आप जो पूरा जरूर देखेगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने जो है इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो नीचे आप लोग को एक subscribe का बटन दिख रहा होगा, उसको दबाकर आप हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए। साथ में इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि और भी जो लोग होंगे उनको वहाँ पे जानकारी मिल पाएगा और हम आपके लिए इसी तरीके की जो अच्छी अच्छी वीडियो है वो हमेशा लाते रहेंगे। चलिए हम आप लोग वहाँ पे दिखाते हैं कि किस तरीके से ये नया योजना आप लोग वहाँ पे लॉन्च किया गया है और किस तरीके से जो नया कार्ड है वो आप लोग वहाँ पे बनवाना है।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मेरे पास जो है एक पेपर कटिंग पड़ा हुआ है और इस पेपर कटिंग में जानकारी दिया हुआ है कि सत्तर से अधिक उम्र के बुजुर्ग का पाँच लाख का फ्री इलाज शुरू, यानी कि ये जो है आप लोग का नया योजना लॉन्च हो चुका है। यहाँ पे देखिए आप लोग का जो है इस योजना के बारे में पूरा जानकारी दिया हुआ है। साथ में एक और पेपर कटिंग में आप लोग को दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए सुविधा अति बुजुर्गों को आयुष्मान भव, यानी कि अति जो बुजुर्ग हैं जो सत्तर साल से ऊपर हैं उन सभी को जो है इसका यहाँ पे लाभ मिलने वाला है और इसके बारे में जो सूचना है वो आप लोग यहाँ पे दिया गया है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया हुआ है कि इस योजना का फायदा कैसे लें, तो आयुष्मान वय वंदन कार्ड बनवाना होगा, यानी कि ये जो है कार्ड का नाम रखा गया है आयुष्मान वय वंदन कार्ड और इसी कार्ड को आप लोग यहाँ पे बनवाना होगा। उसके बाद यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है कि इसके लिए पहले प्रधानमंत्री जन आरोग्य पोर्टल या आयुष्मान ऐप पर रजिस्ट्रेशन होगा, फिर डॉक्यूमेंट अपलोड करनी होगी, ओटीपी वेरीफाई होगी, फिर कार्ड बनेगा। यानी कि आप लोग जो है खुद से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं है। आप लोग डॉक्यूमेंट अपलोड करके अपना जो रजिस्ट्रेशन है उसको करके अपना जो कार्ड है उसको यहाँ पे बना सकते हैं। कौन कौन इसके दायरे में आएंगे, तो चार पॉइंट पचास करोड़ परिवार में लगभग छह करोड़ बुजुर्ग सत्तर या इससे अधिक उम्र के हैं, उन्हें इसका लाभ मिलेगा। उम्र का निर्धारण आधार कार्ड से होगा, यानी कि आधार कार्ड में जो उम्र है उस हिसाब से आप लोग का जो उम्र है उसको यहाँ पे जोड़ा जाएगा और उसके बाद जो आप लोग का लाभ है वहाँ पे दिया जाएगा। साथ में जिनके पास पहले से आयुष्मान कार्ड है, नए कार्ड के लिए आवेदन करना होगा, यानी कि आपके पास जो है पहले से आयुष्मान कार्ड है तो आप लोग को यहाँ पे जो है कार्ड के लिए अप्लाई करना होगा, तो आप लोग को जो टॉपअप है वो यहाँ पे दे दिया जाएगा, टॉपअप आप लोग को मिल जाएगा। तो ये मैंने आप लोग को पहले जानकारी दिया था कि इस तरीके से ये जो योजना है वो आप लोग यहाँ पे चलने वाला है और ये जो योजना है वो आप लोग यहाँ पे लॉन्च किया गया है। अब बात करते हैं कि कहां से आप लोग को जो है ऑनलाइन अप्लाई करना है और किस तरीके से आप लोग को ऑनलाइन अप्लाई करना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए करना क्या है, ये जो नया वेबसाइट बनाया गया है जहां से आप लोग आयुष्मान कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं, इस वेबसाइट पे आप लोग को आना होगा। इसका लिंक कहाँ मिलेगा, तो डायरेक्टली आप लोग जो है अपने गूगल में जाइएगा, गूगल में जाकर आप लोग लिख सकते हैं वाई टी सी यहाँ पे जो दिख रहा है ये आप लोग अपने गूगल में लिखिएगा। सबसे पहले जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको इस वेबसाइट पे आना है और यहाँ पे सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पे हिंदी में इंग्लिश में आप जो है आयुष्मान लिख सकते हैं। आयुष्मान यहाँ पे जो है आप लोग को लिखना है, आयुष्मान लिखकर आपको जो है सर्च कर देना है। आयुष्मान लिखकर जैसे आप सर्च कीजिएगा तो आप लोग को जो पोस्ट वहां पे देखने को मिल जाएगा, ayushman bharat में नया हुआ कार्ड लॉन्च, यहाँ पे आयुष्मान वय वंदना कार्ड यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इस पे आपको जो है क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आप लोगों को जो पोस्ट वहां पे ओपन हो जाएगा। आपको सबसे नीचे आना है। सबसे नीचे आने के बाद यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट लिंक्स का आप लोग का ऑप्शन है और यहाँ पे फॉर ऑनलाइन अप्लाई का लिंक है, क्लिक पे क्लिक कीजिएगा, ये वेबसाइट आप लोग यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आप लोग को लॉगिन करना है, तो लॉगिन करने के लिए आपको करना क्या है, अपना जो मोबाइल नंबर है उससे आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। तो सबसे पहले ऊपर में जो कैप्चा दिख रहा है ये कैप्चा यहाँ पे आपको डालना है, अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है और वेरीफाई का जो ऑप्शन है ये ग्रीन हो जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर आपको यहाँ पे सबमिट करना है। आप लोग यहाँ पे लॉगिन हो जाइएगा। बस आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो बेनिफिशियरी है यही आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट करना है, ऑपरेटर आपको सेलेक्ट नहीं करना है। तो मैं यहाँ पे लॉगिन करता हूँ, उसके बाद आगे आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने जो लॉगिन कर लिया है। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरीके से आप लोग का जो वेबसाइट है वहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आप लोग को देखने को मिल रहा होगा। पहले आप लोग का ये ऑप्शन नहीं आ रहा था, लेकिन अभी यहाँ पे देखिए ayushman bharat प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना फॉर सीनियर सिटीजन, यानी कि जो भी यहाँ पे सत्तर साल से ऊपर है, यहाँ पे देखिए सेवनटीन ईयर एंड एबव वाले जो भी लोग हैं वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और क्लिक here to enrol का ऑप्शन है, इस पे आपको जो क्लिक करना है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग का जो पोर्टल है वहाँ पे ओपन हो जाएगा और इसमें भी साफ साफ आप लोग को देखने को मिलेगा कि सत्तर साल से ऊपर वाले जो व्यक्ति हैं वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो है अपना आधार नंबर डालना है, फिर फैमिली टाइप आप लोग वहाँ पे बताना है, उसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा है ये कैप्चा आपको डालकर जो है आगे सबमिट करना है और फिर आप लोग का पूरा डिटेल यहाँ पे ओपन होकर आ जाएगा। आपको जो है अपना आधार कार्ड से वेरिफिकेशन करना है, यानी कि आपके आधार रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर आपको रजिस्टर करना है। कुछ डॉक्यूमेंट आप लोग को अपलोड करने के लिए बोला जाएगा, वो डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे अपलोड कीजिएगा, फिर आप लोग यहाँ पे जो केवाईसी है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद आप लोग का जो कार्ड है वहाँ पे बन जाएगा। तो ये जो है पूरा प्रक्रिया आप लोग यहाँ पे रहने वाला है, यहाँ से आप लोग कार्ड बना सकते हैं। अब मान लीजिए बहुत सारे वृद्ध व्यक्ति हैं जिनका कि फिंगर नहीं लेता है या फिर जो है उनका फेस स्कैन करने में प्रॉब्लम हो रहा है, तो ऐसे में आप जो है आसपास के जो भी सीएससी सेंटर है वहाँ पे जाइएगा और वहाँ से आप लोग जो कार्ड है उसको वहाँ पे बनवा सकते हैं। आपको कुछ भी परेशानी यहाँ पे नहीं होने वाला है। तो इस तरीके से पूरा आप लोग यहाँ पे प्रक्रिया रहने वाला है। मैंने आप लोग को स्टेप बाय स्टेप दिखा दिया है।
तो जैसा कि आप लोगों ने देखा दोस्तों, मैंने आप लोग को यहाँ पे जानकारी दे दिया है कि किस तरीके से आप लोग को ये कार्ड बनवाना है, क्या जो है इसकी प्रक्रिया रहने वाली है, कहाँ से आप लोग को लिंक मिलने वाला है, सब कुछ मैंने आप लोग को जो है स्टेप बाय स्टेप समझा दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।